Hello friend, welcome back my channel. Friend friend मैं गौरव आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल the Gyaani Stock Market में। और आज हम डिस्कशन करने वाले हैं फ्राइडे के लेवल के लिए Nifty और BankNifty के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे इंटरडे के लिए, वो देख लेंगे। और अगर आप चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन क्लिक कर लेना ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचते रहें, हम जो भी अपडेट डालते हैं स्टॉक और लेवल से रिलेटेड। तो चलते हैं कल के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे वो देख लेते हैं। और आज जिस प्रकार से Nifty और BankNifty ने कामकाज किया, बिल्कुल साइडवेज कामकाज हुआ और खासकर Nifty 50 के अंदर तो बिल्कुल डेड एक्सपायरी बना दी गई। तो इसलिए मैंने आपको कल आगाह किया था कि आपको बजट सेशन के अंदर कोई भी ट्रेड नहीं लेना है, क्योंकि कुछ भी हो सकता है। पहली बात तो बजट बिल्कुल सामान्य आया, कुछ बड़ी चीज़ देखने को नहीं मिली, तो वो भी एक कारण रहा कि कोई बड़ा मूवमेंट मार्केट में नहीं हुआ, बिल्कुल साइडवेज Nifty 50 की एक्सपायरी बनाई गई। और इस तरह की मार्केट में ऑप्शन बायर्स का पैसा नहीं बनता है, सिर्फ और सिर्फ ऑप्शन सेलर्स ही पैसा बना रहे होते हैं आपके प्रीमियम को जीरो करके। तो इसलिए मैंने आपको आगाह किया था कल भी कि आपको कोई ट्रेड नहीं लेना है, आप सिर्फ मार्केट को ऑब्जर्व करना कि किस तरीके का कामकाज कर रहा है बजट सेशन में। और एक कारण और है, क्योंकि 2024 में इलेक्शन है तो ये पार्शियली बजट निकाला जाता है। फाइनल बजट जो होगा इलेक्शन के बाद आपको प्रॉपर तरीके से उसका इम्प्लीमेंटेशन होता है। तो इसलिए इस तरीके का मार्केट और भी देखने को आपको मिला है आज। तो हमेशा ध्यान रखें, जब भी बजट आता है तो आप कोशिश यही करें कि ट्रेड ना लें। अगर लेने की बहुत ज़्यादा इच्छा हो भी रही है तो कम क्वांटिटी से ट्रेड लें बजट सेशन के दिन, ठीक है। सो मैंने देखो कल क्या बताया था आपको, मैंने जो लेवल डिस्कशन किए थे, मैंने आपको बोला था अगर Nifty 50 ऊपर जाता है तो कहाँ तक लेके जाएंगे इसको, 21,830 तक लेके जाएंगे। कल मैंने आपको यही बताया था 21,830 और 20 तक ही लेके जाएंगे और वहीं कहीं से फॉल करा देंगे। तो एग्जैक्टली उन्होंने क्या करा, एक बीच में शूट आया था, अगर आप देखोगे ग्यारह साढ़े ग्यारह के आसपास, जो इसको 21,830 के पास लेके गया और 5 मिनट बाद उसको वापस से वहाँ से फॉल करा दिया। तो इसलिए कोई बड़े मूवमेंट नहीं थे, आप सिर्फ और सिर्फ चाहते तो मार्केट को सिर्फ देखना था और कोई ट्रेड इसमें नहीं निकालना चाहिए था मेरे हिसाब से तो, क्योंकि मार्केट था ही नहीं ऑप्शन बाइस के लिए आज का, ठीक है। तो ऐसी जगहों पे आपको ध्यान रखना है कि ज़रूरी नहीं है कि आपको डेली ही ट्रेड निकालने हैं, कोशिश करना चाहिए आपको ट्रेड अवॉइड करने की भी, ठीक है। अगर मैं बात करूं लॉन्ग टर्म व्यू की, तो मैं एक चीज़ आपको कंटिन्यूसली डिस्कशन करता हुआ चल रहा हूँ, जब तक Nifty 50 21,850 के ऊपर नहीं सस्टेन करेगा ना, तब तक आपको बुल्स एक्टिव होते हुए नहीं दिखेंगे। यानी कि इस लेवल के ऊपर जब भी Nifty 50 सस्टेन कर गया, क्लोजिंग इसके ऊपर आने लग गई, तो डेफिनेटली फिर यहाँ से मूवमेंट मिल सकता है, डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का एक मूवमेंट हो सकता है जो वापस से 22,000 और 22,200 की तरफ जाता हुआ दिखाई दे सकता है। उससे पहले यहाँ पे आपको मूवमेंट नहीं दिखाई देगा, जाएगा ऊपर इक्कीस आठ सौ, आठ सौ बीस, आठ सौ तीस, फिर फॉल करा देंगे। तो जब तक क्लोजिंग नहीं आ रही है 21,850 के ऊपर, तब तक आप मत सोचना कि मार्केट आपको ऊपर जाता हुआ दिखने वाला है Nifty 50 का। ये लेवल आपको ध्यान रखना है अपसाइड पे, ठीक है। चलते हैं 5 मिनट के चार्ट पे, कल के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे। और मैंने देखो एक चीज़ बताई थी आपको, इक्कीस आठ सौ बीस का लेवल। अगर आप देखोगे ना एग्जैक्टली यहीं पे एक शूट आया और वहीं से वापस से फॉल कर दिया। तो अभी ऊपर जाने की कोई भी पॉसिबिलिटीज दिख नहीं रही है Nifty 50 के अंदर कि इसको ऊपर ले जाना है। अगर इसको ऊपर जाना ही है ना तो इसको इक्कीस आठ सौ पचास के ऊपर निकलना पड़ेगा, तभी आपको फर्दर मूवमेंट होता हुआ दिखे, दिखाई देगा। उससे पहले कोई मूवमेंट आपको आता हुआ नहीं दिखाई देगा। ये यहाँ पे अभी दिख रहा है, ठीक है। तो आपको कल क्या ध्यान रखना है, कोशिश करना है कल आपको पोजीशन काट के जानी है, कैरी मत करना कल के दिन भी। कल फ्राइडे है तो कोशिश करना सारी पोजीशन काट के जाएँ अपनी, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अपसाइड के Nifty 50. तो अगर Nifty 50 सस्टेन करता है 21,720 के ऊपर, अगर Nifty 50 इस लेवल के ऊपर सस्टेन करता है 20 से 30 मिनट या गैप अप आता है, अगर आप क्लोजिंग देखोगे इक्कीस छः सौ सत्तानवे की हमें एवरेज क्लोजिंग मिली है। अगर Nifty 50 इक्कीस सात सौ बीस के ऊपर सस्टेन करता है तो हमारा पहला टारगेट क्या होगा Nifty 50 का, वो होगा इक्कीस हज़ार सात सौ साठ और सत्तर वाला, यानी कि आपको इस रेंज तक जो है Nifty 50 आता हुआ दिखाई देगा। अगर इक्कीस सात सौ साठ या सत्तर के ऊपर, यानी कंटिन्यूसली इस लेवल के ऊपर भी सस्टेन कर रहा है और टाइम बिता दिया इसने 20 से 30 मिनट, तो एक फर्दर मूव और हो सकता है इसके लिए। वो कहाँ तक एक होके जाएगा, 21,810 से 20 तक के लिए ये नेक्स्ट मूव कर सकता है, यानी कि आपको इस रेंज तक फिर से आता हुआ दिखाई दे सकता है। ये आपको ध्यान रखना है। अगर ये टिकता है इक्कीस सात सौ साठ और सत्तर के ऊपर तो नेक्स्ट टारगेट क्या निकल के आएगा हमारा, इक्कीस आठ सौ दस और बीस वाला। ये आपको ध्यान रखना है। अगर एक बार ये इक्कीस हज़ार आठ सौ तीस चालीस या इस रेंज पे कंटिन्यूसली टिक गया, एक घंटा डेढ़ घंटा से टिका दिया, इक्कीस आठ सौ चालीस पचास के ऊपर टिका दिया, तो डेफिनेटली एक शॉर्ट कवरिंग की तरफ जा सकता है यहाँ से ये, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर ये एक बारी टिक गया इक्कीस आठ सौ चालीस पचास के ऊपर निकल जाता है तो डेफिनेटली शॉर्ट कवरिंग की तरफ जा सकता है। ये आपको ध्यान रखना है अपसाइड पे, क्योंकि ऊपर इक्कीस आठ सौ पचास से ही आपको बुल्स एक्टिव होते हुए दिखाई देंगे, ये आपको ऊपर ध्यान रखना है। अगर मैं बात करूं देखो डाउन साइड पे, तो देखो डाउन साइड आपको क्या ध्यान रखना है, अगर Nifty 50 फॉल करता है किसके नीचे, इक्कीस हज़ार छः सौ अस्सी के नीचे, डाउन साइड पर आपको ध्यान रखना है इक्कीस हज़ार छः सौ अस्सी के नीचे, यानी इस लेवल के नीचे Nifty 50 निकलता है और सस्टेन करता है। इसमें हमारा पहला टारगेट क्या होगा, इक्कीस छः सौ अस्सी के नीचे सस्टेन कर रहा है, ये टाइम बिता रहा है, तो आपको पहला टारगेट अचीव होगा इसके अंदर इक्कीस छः सौ चालीस और पचास वाला, यानी कि इस लेवल तक आपको आता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर ये इक्कीस हज़ार छः सौ अस्सी के नीचे कंटिन्यूसली टाइम बिता रहा है या फॉल करता है तो इक्कीस छः सौ चालीस और पचास वाली रेंज में ये सपोर्ट लेगा। अगर ये इक्कीस छः सौ चालीस और पचास कंटिन्यूसली उसी के नीचे टाइम बिताने लगता है तो नेक्स्ट टारगेट हमारा निकल के आएगा इक्कीस हज़ार छः सौ का, यानी कि यहाँ तक आपको फॉल करता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर इक्कीस छः सौ भी निकाल देगा तो फिर आप एक ट्रेड और बना सकते हैं वहाँ से, वो क्या रहेगा हमारा इक्कीस पाँच सौ पचास तक ये आगे फॉल करता हुआ जा सकता है अगर ये इक्कीस छः सौ के नीचे कंटिन्यूसली कामकाज करता है तो।
देख लेना अगर गैप डाउन आता है इक्कीस छः सौ पचास के नीचे, चालीस के नीचे, तो बस थोड़ा वेट कर लेना बीस से तीस मिनट कंटिन्यूसली। अगर रेजिस्टेंस फेस कर रहा है ये इक्कीस हज़ार छः सौ पचास का, चालीस का, तो आप वहाँ से ही पुट लेके प्ले कर सकते हो। अदरवाइज अगर ये कंटिन्यूसली सपोर्ट ले रहा है इक्कीस छः सौ पचास और चालीस का, चालीस का, तो फिर आपको वहाँ से कॉल लेनी पड़ सकती है। वो आपको ध्यान देना पड़ेगा कि कितना टाइम जो है ये इक्कीस छः सौ पचास और चालीस के पास बिता रहा है, कितना सपोर्ट ले रहा है, उसके अकॉर्डिंग फिर आपको वहाँ से कॉल भी लेनी पड़ सकती है। ये आपको ध्यान रखना है नीचे की साइड, ठीक है, अगर गैप डाउन आता है तो। अगर मैं इसको ओवर डाटा की बात करूँ तो आज इसकी वीकली एक्सपायरी बनी है और इक्कीस छः सौ सत्तानवे की इसकी एवरेज क्लोजिंग आई है। तो सबसे पहले अगर आप देखोगे तो इक्कीस आठ सौ पे लोगों ने कॉल राइट तो की है, छियासठ हज़ार के आसपास लोगों ने आज भी कॉल राइट की है और सैंतीस हज़ार का ओ आई चेंज हुआ है, क्योंकि इनको पता है यही एक सबसे बड़ा हडल है Nifty 50 के लिए। इक्कीस छः सौ चालीस, इक्कीस आठ सौ चालीस और इक्कीस आठ सौ पचास अगर ये टिक गया तो फिर इनके लिए थोड़ी सी हालत टाइट होगी। जब तक कुछ नहीं होने वाला है यहीं से फॉल करता रहेगा, ये आपको ध्यान रखना है। इक्कीस आठ सौ एक अच्छा खासा हडल बना हुआ है, ये आपको अपसाइड पे ध्यान रखना है। अगर जिस दिन भी इसने इक्कीस आठ सौ पचास ऊपर निकाल दिया, डेफिनेटली फिर एक शॉर्ट कवरिंग की तरफ जा सकता है Nifty 50, ये आपको ध्यान रखना है अपसाइड पे। अगर वहीं मैं बात करूँ पुट साइड पे तो कोई बड़ा नंबर नहीं दिखेगा आपको। इक्कीस छः सौ पे अगर आप देखोगे तो चालीस हज़ार के आसपास लोगों ने पुट राइट कर रखी है और सत्ताईस हज़ार के आसपास यहाँ पे ओ आई चेंज हुआ है और उसके बाद इक्कीस पाँच सौ पे छियालीस हज़ार के आसपास लोगों ने पुट राइट की है जो कैरी कर रहे हैं और छब्बीस हज़ार के आसपास यहाँ पे ओ आई चेंज हुआ है। तो ठीक ठाक नंबर है, कोई बड़ा नंबर है नहीं, तो डेफिनेटली फॉल करेगा तो छोटे छोटे फॉल आ सकते हैं जो इसको इक्कीस छः सौ और फिर इक्कीस पाँच सौ पचास तक लेके जा सकते हैं। ये कल के लिए आप ध्यान रख सकते हो, क्योंकि बजट सेशन अभी निकला है, देखते हैं किस तरह का मोमेंटम बनेगा, क्योंकि काफ़ी बारी ट्राई कर चुका है ये इक्कीस आठ सौ का, तो कोशिश कर रहे हैं बोल कंटिन्यूसली कि एक बार इसको इक्कीस आठ सौ पचास के ऊपर टिकाया जाए, वापस से ऊपर खींचा जाए, पर कोई ऐसी कुछ न्यूज़ दिख नहीं रही है कि इसको इक्कीस आठ सौ पचास के ऊपर लेके जाएं या कुछ ऐसे पॉजिटिविटी दिख नहीं रही है। तो जहाँ तक हो सकता है कि इलेक्शन के बाद आपको कुछ नया होता हुआ दिखाई दे, नहीं तो कोई न्यूज़ आएगी तो डेफिनेटली फिर ये ऊपर जा सकता है। तो आपको ध्यान रखना इक्कीस आठ सौ पचास एक अच्छा लेवल है, अगर उसके ऊपर निकलता है डेफिनेटली आपको कॉल पे काम करना है, फिर पुट पे काम नहीं करना है, ठीक है। चलते हैं Banknifty की तरफ, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे Banknifty के लिए वो देख लेते हैं। तो Banknifty ने भी बिल्कुल साइडवेज कामकाज किया है, आप देख सकते हो कोई ज़्यादा बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिला है। तो इस तरह की मार्केट के अंदर आपको हमेशा अवॉइड करना चाहिए, ठीक है। तो अगर हम बात करें कल के लिए कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो सबसे पहले अपसाइड की बात कर लेते हैं। अगर Banknifty टिकता है किसके ऊपर, छियालीस हज़ार दो सौ के ऊपर, क्योंकि एवरेज क्लोजिंग हमें मिली है छियालीस हज़ार एक सौ अठासी की। अगर Banknifty कंटिन्यूसली कामकाज कर रहा है छियालीस हज़ार दो सौ के ऊपर, तो हमारा पहला टारगेट क्या होगा, छियालीस हज़ार तीन सौ, ठीक है, ध्यान रखना छियालीस हज़ार तीन सौ। अगर गैप अप आता है छियालीस हज़ार तीन सौ के ऊपर और कंटिन्यूसली कामकाज छियालीस हज़ार तीन सौ के ऊपर ही हो रहा है, यानी कि ये टाइम बिता रहा है छियालीस हज़ार तीन सौ के ऊपर बीस से तीस मिनट, तो आप ऊपर के लिए व्यू लेके चल सकते हो। और फिर हमारा जो टारगेट निकल के आएगा ऊपर के लिए वो क्या होगा, छियालीस हज़ार चार सौ का। ये आपको ध्यान रखना है, छियालीस हज़ार चार सौ तक जा सकता है। अगर छियालीस हज़ार चार सौ निकाल देता है तो नेक्स्ट टारगेट हमारा निकल के आएगा छियालीस हज़ार पाँच सौ पच्चीस तक, फिर Banknifty जो है मूव करता हुआ दिखाई देगा। ये आपको अपसाइड पे ध्यान रखना है। तो देखो डाउन साइड के कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहेंगे Banknifty के लिए। अगर Banknifty कामकाज करता है किसके नीचे, छियालीस हज़ार एक सौ पिचहत्तर के नीचे, आपको ध्यान रखना है छियालीस हज़ार एक सौ पिचहत्तर के नीचे कामकाज कर रहा है तो इसमें हमारा पहला टारगेट निकल के आएगा छियालीस हज़ार अस्सी का। आपको जो इमीडिएट सपोर्ट मिलेगा वो मिलेगा छियालीस हज़ार अस्सी का। अगर छियालीस हज़ार अस्सी के नीचे भी कामकाज कर रहा है या कंटिन्यूसली गैप डाउन छियालीस हज़ार अस्सी के नीचे आता है तो आपको ध्यान रखना है ये फॉल कर सकता है कहाँ तक के लिए, पैंतालीस नौ सौ अस्सी तक आपको ये फॉल करता हुआ दिखाई दे सकता है। आपको ये लेवल ध्यान रखना है, डाउन साइड पे पैंतालीस नौ सौ अस्सी तक आ सकता है। अगर ये पैंतालीस नौ सौ अस्सी निकाल देता है तो फिर ये एक और फॉल कर सकता है कहाँ तक के लिए, पैंतालीस हज़ार आठ सौ अस्सी तक आपको ये जाता हुआ दिखाई देगा। ये आपको डाउन साइड पे ध्यान रखना है Banknifty में, ठीक है, क्योंकि हर जगह पे आज सपोर्ट बने हुए हैं तो आपको ध्यान रखना है कोई बड़े मूवमेंट ना मिलेंगे, अपने छोटे छोटे मूवमेंट के अकॉर्डिंग अपना प्रॉफिट बुक करते हुए निकलना है। ये आपको नीचे के लिए ध्यान रखना है डाउन साइड पे, ठीक है। अगर मैं इसके ओआई डाटा की बात करूँ तो इसकी एवरेज क्लोजिंग क्या आई है छियालीस हज़ार एक सौ अट्ठासी की। तो सबसे पहले आप देख लो बड़ा नंबर आपको कहाँ दिखेगा, छियालीस हज़ार पाँच सौ पे। अगर ऊपर इसके लिए सबसे बड़ा हर्डल क्या बनेगा, छियालीस हज़ार पाँच सौ का सबसे बड़ा हर्डल बन सकता है, क्योंकि बड़ी मात्रा में यहाँ पे लोगों ने कॉल राइट किए हैं और ओआई भी चेंज देखोगे तो इकहत्तर हज़ार के आसपास ओआई चेंज हुआ है, तो इंपॉर्टेंट हर्डल है ऊपर के लिए। और वहीं पे अगर मैं नीचे दिखाऊं डाउन साइड पे तो छियालीस हज़ार पे बड़ी मात्रा में यहाँ पे पुट राइट हैं, एक लाख अड़तालीस हज़ार के आसपास पुट राइट हैं और देखोगे तो पैंतालीस हज़ार के आसपास यहाँ पे ओआई चेंज हुआ है। तो ये एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट और हर्डल बनने वाले हैं। ऊपर छियालीस पाँच सौ अगर जाता है, गैप अप आता है तो छियालीस पाँच सौ पे एक इमीडिएट इसके लिए हर्डल होने वाला है और नीचे से सपोर्ट बन सकता है वो क्या बनेगा, छियालीस अस्सी छियालीस सत्तर के आसपास ये सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे सकता है। अगर ये फॉल कर गया तो डेफिनेटली फिर ये एक मूव दे सकता है नीचे के लिए, ये आपको डाउन साइड पे ध्यान रखना है, ठीक है। और कोशिश करना है कल कैरी मत करना, जो भी आपका ट्रेड बने कल ही कल स्क्वायर ऑफ कर देना, क्योंकि फिर नेक्स्ट वीकेंड पड़ेगा तो कुछ भी हो सकता है उस दिन, तो इसलिए कैरी करने की कोशिश मत करना। चीज़ों को प्रॉपर तरीके से लर्न करें, सीखें। अगर आपको कोई क्वेश्चन है कमेंट कर दे, उसका जवाब मिल जाएगा। अगर हमारे लेवल आपको ठीक लगते हैं तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन क्लिक करें ताकि आपके पास सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचता रहे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching video and thank you, bye bye.